जय हिंद दोस्तों, welcome T9schools. दोस्तों, गोल्ड एक ऐसी धातु है जिसे दुख का साथी कहा जाता है, केवल इंडिया में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में। और इसका मुख्य रीज़न ये है कि जब जब इन्फ्लेशन बढ़ता है, जब जब दुनिया में मंदी आती है, आज तक की हिस्ट्री यही कहती है कि तब तब गोल्ड का प्राइस बढ़ता है। अभी क्या चल रहा है और क्या 2023 में गोल्ड आपको एक बहुत बड़ा मुनाफा दे सकता है और क्या आपके लिए एक बेहद सिक्योर मेथड हो सकता है इन्वेस्टमेंट करने का इस समय पर, चलिए इसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, इस समय पर जो है इन्फ्लेशन बेहद तेजी के साथ बढ़ रहा है और ज़्यादातर फाइनेंशियल एनालिस्ट का कहना यह है कि 80% पूरी उम्मीद है कि आने वाले समय में मंदी आएगी। बहुत सारी खासतौर से जो टेक्निकल कंपनीज हैं उसमें लोगों की जॉब्स जा रही हैं और इसके साथ साथ अभी गोल्ड पर इसका असर दिखना ऑलरेडी शुरू हो चुका है। पिछले कुछ दिनों में गोल्ड के प्राइस ने ज़बरदस्त तेजी दिखाई भी है। अगर दोस्तों दिसंबर से लेकर अभी तक की बात करूं, यानी दिसंबर 2021 से लेकर अभी तक की बात करूं, तो गोल्ड का प्राइस लगभग 48 से उनचास हजार रुपए के आसपास जो था वो बढ़कर यहां पर पचपन हजार नौ सौ पच्चीस रुपए और आज की डेट में जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूं छप्पन हजार रुपए को क्रॉस कर चुका है। यानी पिछले एक साल के अंदर गोल्ड ने एफडी के मुकाबले दो गुना के आसपास का रिटर्न दिया है। अब दोस्तों इस सब के पीछे रीजन बहुत सारे हैं, कौन-कौन से रीजन हैं चलिए इसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। नंबर वन तो यही है कि अगर भारत के सेंट्रल बैंक यानी रिजर्व बैंक की बात की जाए तो पिछले दो से तीन सालों में भारत ने अपने गोल्ड के रिजर्व को बेहद बढ़ाया है। इसका फॉरेक्स में परसेंटेज पाँच परसेंट से बढ़कर सात परसेंट के आसपास पहुंच चुका है। और दोस्तों गोल्ड का प्राइस क्यों बढ़ रहा है और आने वाले समय में क्यों बढ़ेगा? नंबर वन, दुनिया में मंदी का खतरा बढ़ रहा है। जब जब दुनिया में मंदी का खतरा बढ़ता है तो इससे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है हर एक कंट्रीज को कि इन्फ्लेशन बढ़ने का खतरा रहता है, क्योंकि जो करेंसीज हैं उनके टूटने का खतरा रहता है। इस चीज़ से बचने के लिए दुनिया भर के सेंट्रल बैंक सोना खरीदना शुरू कर देते हैं और ये अभी हो भी रहा है। भारत ने बहुत ही तेजी के साथ सोना खरीदा है। 2022 में भारत के रिजर्व बैंक का स्थान तीसरे नंबर पर रहा है सोना खरीदने के मामले में और टन में सोना खरीदा जाता है। यूएसए, जापान, जर्मनी, कनाडा, ये सभी के सभी देश, रशिया, चाइना अपने रिजर्व बैंक में, अपने रिजर्व में ज़्यादा से ज़्यादा सोने को खरीद कर रख रहे हैं। चीन में कोरोना जो है इसकी स्थिति फिर से भयावह बनी हुई है। अगर धीरे-धीरे ये दूसरे कंट्रीज़ में भी फैलती है तो बाकी शेयर प्राइस का प्राइस गिर सकता है, लेकिन दोस्तों गोल्ड का प्राइस यहाँ पर बढ़ेगा। ये हमने उस समय पर भी देखा था जब कोरोना आया था, पूरे का पूरा मार्केट डाउन होने के बावजूद भी सडनली गोल्ड का प्राइस बढ़ गया था, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग उस समय पर भी लगातार गोल्ड में इन्वेस्ट कर रहे थे। दुनिया के देशों में स्टॉक मार्केट के गिरने से सोने की मांग बढ़ रही है और 2023 में ये मांग जारी रहेगी, ऐसा बड़े-बड़े फाइनेंशियल एनालिस्ट का मानना है। सोने के अलावा एक और बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त करेंसी है जिसकी डिमांड आने वाले समय में रहेगी, उसका नाम है सिल्वर। सिल्वर का मार्केट कैप अभी भी काफ़ी कम है और आने वाले समय में सिल्वर आपको बेहद अच्छा मुनाफा दे सकता है, ऐसा बहुत सारे लोगों का मानना है और एनालिसिस भी यही कहता है। तो दोस्तों thank you very much, all the very best. ये जो दो करेंसी हैं, धातु हैं, जो भी आप इन्हें मान सकते हैं, गोल्ड एंड सिल्वर, इन दोनों में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये लॉन्ग टर्म का एक अच्छा इन्वेस्टमेंट साबित हो सकता है। अगर आप घर से काम करके काम पैसा कमाना चाहते हैं बिना एक भी रुपया इन्वेस्टमेंट किए, तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में सबसे पहला लिंक है, उस पर क्लिक करके साइन अप करें और KYC कंप्लीट करें। Thank you.